हम सिर्थे दात्री की तुम्हे भक्तों कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं नोवे दिन नवरात्रों में इनको ही ध्याते हैं, हम कथा सुनाते हैं मा सिद्धी दात्री निराली, सब सिद्धी अदेने वाली मा सिद्धी दात्री निराली, सब सिद्धी अदेने वाली भत जनों, आज नवरात्रों का नौवा दिन है आज के दिन पावन नवरात्रों का समापन हो जाएगा नवरात्रों के नौवे दिन माता सिद्धी दात्री के रूप की पूजा की जाती है माता सिद्धी दात्री सभी सिद्धियों को प्रदान करने वाली है माता का ये रूप संपूर्णता का प्रतीक है माता सिद्धिदात्री का पूजन करने से भक्तों को सभी सिद्धियां प्राप्त होती है तो चलिए सुनते है मा सिद्धिदात्री की महिमा एवं कथा और पूजा विधी सिद्धिदात्री माता का ये रूप लोगिक है रत्म जड़त एक स्वर्ण मुकुट सजा इनके मस्तक है कानों में कुंडल गले मुतियन की माला सचती चार भुजा धारी माता बड़ी प्यारी है लगती एक हाथ में चत्त है इनके दोजे हाथ गदा तीजे हाथ में शंक है इनके जोधे कमल सजा कबल पुष्प है आसन करती सिंग सवारी है माता सिती दात्री की भक तोछ विन्यारी है ब्रम्हा विश्नु शंकर भी शीष चुकाते हैं आवन कथा सुनाते हैं नोवे दिन नवरात्रों में इनको ही ध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं मा सित्धी दात्री निराली सब सित्धी अदेने वाली मा सित्धी दात्री निराली सब सित्धी अदेने वाली मा सित्धी दात्री का यह रूप बड़ा ही अलौकिक हैं मा सित्धी दात्री की पूजा करने से भत्तों को समी प्रकार के सित्धी अप्राप्त होती हैं माता सित्धी दात्री जगत की संपून शक्तियों को अपने आप में समेटे हुए हैं इनका पूजन करने वाले भत्तों के लिए कुछ भी अगम में नहीं रहता नवरातों का पर्व बड़ा ही होता पावन है और नवी दिन होता भत्तों इनका समापन है माता के भत्तों के लिए जो खुशिया लेकर आएं सित्धी दात्री माता तो सब पर किरपा बरसाएं सित्धी दात्री रूप का जिसने ध्यान लगाया है धनवे भग सुक संपदा उसने सब कुछ पाया है सित्धी दात्री माता को के से अवतार हूँ वेदों में वरणित मिलती है इसकी एक कता आभद तो इस कता को हम दोहराते हैं आवन कता सुनाते हैं नोवे दिन नवरात्रों में इनको ही ध्याते हैं हम कता सुनाते हैं मा सित्धी दात्री निराली सब सित्धी अदेने वाली मा सित्धी दात्री निराली सब सित्धी अदेने वाली भत्त जनो माता सित्धी दात्री का अवतार कैसे हुआ और इनका नाम सित्धी दात्री क्यों पड़ा इसकी एक बड़ी ही पावन कता है कहते हैं जब असुरों के अत्याचारों से सभी देवतागन परिशान हो गए तो वे ब्रह्मा विश्णू और शंकर जी के पास आए तीनों देवताओं ने मिलकर के एक शक्ति को उत्पन किया उन्ही का नाम सित्धी दात्री पड़ा त्रिद्यमों ने मिलकर के एक शक्ति बनाई है सित्धी दात्री पात आगई तो भगत्यों का आई है जैसे किस दात्री नों माता का कहलाए आठो सित्धी आप्राप्त माता के भगत्यों को हो जाये अणिमा लगिमा बहिमा गरिमं सिधी मिल जाती इशत्व विशत्व प्राकम में और मिलती है प्राप्ती बोले नाथ ने भी तो इसी रूप को ध्याया था अर्धना रिश्वर रूप तभी तो अपना बनाया था क्यूं बने अर्धना रिश्वर अब ये बताते है आवन कथा सुनाते है नोवे दिन नवरात्रों में इनको ही ध्याते हैं हम कथा सुनाते है मा सिद्धी दात्री निराली सब सिद्धी अदेने वाली मा सिद्धी दात्री निराली सब सिद्धी अदेने वाली भक्त जनों माता सिद्धी दात्री वही रूप थे जो सभी देवताओं और ब्रह्मा विश्णु महेश जी की शत्ती से उत्पन हुई थी कहते हैं भगवान बुलेनाथ ने इसी रूप का ध्यान लगाया था तब वो अपना अर्धना रिश्वर रूप बना पाये थे भोलेनाथ ने दिख लूया क्यूं अपना रूप बदल कर किसका रण बन गय है भोले भक्तों अर्धना रिश्वर जब ब्रह्मा जी इस स्रिष्टी की रचना करने लगे नर्ही नर्तों ब्रह्मा जी ने सारे बना दे नारी का कोई रूप भर कर आया न उनके बन में नर्ही रूप में सब जीवों की लगे है रचना करने बोले नात फिर ब्रह्मा जी के पास में आये हैं बोले नर्ही नर्ब्रह्मा जी आप बनाए हैं नारे के मिन वन्ष चले न उन्हे समझाते हैं पावन कथा सुनाते हैं नोवे दिन नव रात्रों में इनको ही ध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं मा सिध्धी दात्री निराली सब सिध्धी अदेने वाली मा सिध्धी दात्री निराली सब सिध्धी अदेने वाली प्रह्मा जी ने स्रिष्ठी की रच्ता की तो उन्हों ने सब जीवों کا नर्के रूप में ही निर्मान किया ऐसे में भूले नात उनसे कहने लगे हैं ब्रह्मा जी यदि स्रिष्टी में नर ही नर होंगे तो ये स्रिष्टी आगे कैसे बढ़ पाएगी आखिर एक दिर इन सब कान्त हो जाएगा और आपको फिर से स्रिष्टी की रचना करनी पड़ेगी अताहा आप नर के साथ नारी का भी रूप बनाएग ताकि वनशागे बढ़ सके हे ब्रम्हाजी नारी बिन विस्तार है संभवना नर के साथ में आप करो नारी की भी रचना नर और नारी मिल करके पूरण होगा संसार इस स्रिष्टी की रचना का सौपा है करमा बोले ब्रम्हाज कैसे भला करो नारी की रचना ऐसे छबी है बोले नाथ मेरे मन में कुछ भी ना बोले नाथ ने चाहा ब्रम्हाजी को समझाना इसके लिए पर पड़ेगा उनको नारी रूप दिखाना जिसके लिए करने को तपस्या भोले जाते हैं आवन कथा सुनाते हैं नोवे दिन नवरात्रों में इनको ही ध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं मा सिध्धी दात्रि निराली सब सिध्धी अदेने वाली भत्य जनो भगवान भोले नात ने प्रम्हा जी को बताया कि नारी के बिना तो सुष्टी का आगे बढ़ना ही संभव नहीं है जब एक दिन गे नर्वृत हो जाएंगे तो मृत्यू को भी प्राप तवश्य होंगे और जब इनका कोई वन्शजी ना होगा तो सुष्टी भिससे नश्ट हो जाएगे सुष्टी को आगे बढ़ाने के लिए आपको नारी की रचना करनी होगी जब प्रम्हा जी ने कहा कि मेरे मन में नारी की रचना करने का विचार नहीं आ रहा नारी की रचना कैसी होनी चाहिए बोलेनाथ आप ही बताएं बोलेनाथ नारी का सुरूप ब्रम्हा जी को दिखाना चाहते थे किन्तु ये ऐसे संभव ना था इसके लिए उन्होंने मा सिद्धि दात्री का ध्यान लगाया ब्रम्हा जी को नारी का स्परूप दिखाना था लेकिन भक्तों ऐसे ही ये तो संभव ना था करनी पड़ी है भोलनोथ को बड़ी हिकठिन तपस्या नारी रूप दिखाना संभव तम ही तो हुआ माता सित्वी तात्री को भोले ने ध्यान लगाया आधा नर और आधी नारी बन करके दिखलाया ब्रह्मा जी ने जिसे देखकर की नारी की रचना तब ही संभव हो पाया है इस स्रिष्टी का चलना सित्थी दाती रूप का भोले ध्यान लगाते हैं पावन कथा सुनाते हैं नोवे दिन नवरात्रों में इनको ही ध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं मा सिध्धी दात्री निराली सब सिध्धी अदेने वाली मा सिध्धी दात्री निराली सब सिध्धी अदेने वाली भक्त जनू इसलिए कहते हैं मा सिध्धी दात्री सभी सिध्धियों की दाता है जब भगवान स्वैम भूले नात नहीं इनके रूप का ध्यान किया था तो समझे माता का ये रूप कितना महान और कल्यान कारी होगा सिध्धी दात्री रूप में बैया करते सदा कल्यान सभी सिध्यों की है स्वामिनी मा का रूप महान मा के वहिमा वर्लन से सब होते काम सफल है तनवन को पावन करती इनकी भरती निर्मन है पुट सब का माहोल है नो दित के ये नव राते नव दुरदा के नो रूपों को जिसमे भक्त मनाते आज तनोवा दिन है सिध्य दात्री को ध्याए अवन की पूजाव दिभक्तों आओ तुम्हें बताए पहले मा की श्री चरनों में शीष चुकाते हैं आवन कथा सुनाते हैं नोवे दिन नव रात्रों में इनको ही ध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं मा सिध्य दात्री निराली सब सिध्य अदेने वाली मा सिध्य दात्री निराली सब सिध्य अदेने वाली भत्य जनों अब हम माता सिध्य दात्री की पूजा विधी का वर्णन करेंगे जिससे माता सिध्य दात्री अधी प्रसंद होकर भक्तों पर क्रिपा बरसाएंगी रात होट कर स्लान करे ब्रह्म महूरत में स्वच्छ साफ की वस्त्र फिर तो अपने तन पर पहले माता से त्री दात्री की मूरत धिर्चों की पे सजाकर माता करे श्रिंगार पहले गंगा जल मेहलाकर श्वेत ही रंग के पहलाए माता को सब वस्त्र और मस्तक पे तिलक इनके चंदन से देना पर दूद से बनी मिठाई का माता को भोग लगाकर और हवन भी सित्ती दात्री के नाम का करवाई और अवाहन में देवता बुलाए जाते है आवन कथा सुनाते हैं नोवे दिन नवरात्रों में इनको ही ध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं मा सिध्री दात्री निराली सब सिध्री आदेने वाली मा सिध्री दात्री निराली सब सिध्री आदेने वाली धक्त जनो क्योंकि आज नवरात्रों का समापन हो जाता है इसलिए नौमी के दिन हवन करवाने की प्रधा भी है जिसमें मा सिध्री दात्री सहित सभी देवों का आवाहन भी किया जाता है मा सिध्री दात्री के नाम की आभुती हवन में दी जाती है इसके पश्चात आरती करके भक्तों में प्रसाद वित्रण किया जाता है महरानी अपने भग्तों पर किर्बा बरसाए नवरात्रों में विशेश तोर से होता दुरगा पूजन कहते है मा जगदंबा जिस से होती है प्रसं हन सराजरिल हन पे माता किर्बा तुम्हारी है जेतना शुकला महिमा वर्णन करती सारी है ओजे सुरे शुप माता अपने बड़ा किया एहसान दूर किया जीवन में जो में भैला था ज्यान जिस पर करम आपका वो तो चमते ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं नोवे दिन नवरात्रों में इनको ही ध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं मा सिध्धी दात्री मिराली सब सिध्धी अदेने वाली मा सिध्धी दात्री मिराली सब सिध्धी अदेने वाली ओम जैसे थी दात्री माता नोवे नवरात्रे में पूजा तुम्हे जाता नोवी लब राते में बूजा तुम्ही जाता ओंजे सिधी दत्री माता आठों सिधिया तुमसे मैया आती है सिधी दत्री तब ही मा कहलाती है ओंजे सिधी दत्री माता ओंजे सिधी दत्री माता नवी लब राते में बूजा तुम्ही जाता ओंजे सिधी दत्री माता भोले नात ने ये बर तुमसे पाया है अरध नारीश्वर बनकर तब दिखलाया है ओंजे सिधी दत्री माता ओंजे सिधी दत्री माता नवी लब राते में बूजा तुम्ही जाता ओंजे सिधी दत्री माता ऐसा रूप किसी का देखा नहीं कभी मैया देखा नहीं कभी मैया तेरी किरबा से मैया तेरी किरबा से संभव हुआ सभी ओंजे सिधी दत्री माता ओंजे सिधी दत्री माता मैया जेसिधी दत्री माता नौबी नब राते में पूजा तुम्ही जाता पूंग जैसे थी दत्री माता अरी मा महि मा गरी मा लगी मा मिल जाए आठों से थी आ महिया भत तिरे पाए नौबी नब राते में पूजा तुम्ही जाता ओंग जैसे थी दत्री माता से थी दत्री मैया सिधियों का भंडा भत्तो की नईया को तुम करती हो पार ओंग जैसे थी दत्री माता ओंग जैसे थी दत्री माता नौबी नब राते में पूजा तुम्ही जाता ओंग जैसे थी दत्री माता मां सिधि दत्री जी की आरती जो कोई जन गावे जैया प्रीम सहित गावे नौ दिन की नब रात्रों का शुब फल पावे ओंग जैसे थी दत्री माता ओंग जैसे थी दत्री माता नौबी नब राते में नौबी लब राते में पूजा तुम्ही जाता ओंग जैसे थी दत्री माता तुम्ही जाता